आज दो वायर वाली मोटर का कनेक्शन आपको बताते हैं। देखो मैं इंडिकेटर में वायर लगा लिया हूँ, ये मेन स्कॉट की वायर है और ये तीन वायर है, मैंने एक मोटर की और एक पंप की लगाया हूँ और एक कॉमन वायर इसके अंदर लगाया हूँ। ये फेस वायर थोड़ा सा इसको छील लेते हैं, छील के थोड़ा ट्विस्ट मार लेते हैं इसको और दोनों को छः एम्पियर स्विच के अंदर नीचे वाले पिन में इसको लगा लेते हैं। देखो ये इसमें से फेस जाएगा अपना और न्यूट्रल उधर ही रहेगा। तीनों वायर एक करके, एक मोटर की वायर रहेंगी, एक पंप की वायर रहेगी और एक मेन स्कॉट की रहेंगी, वो तीनों वायर एक होकर रहेगी। देखो ये इस तरीके से मैं इसके अंदर डाल देता हूँ स्विच में से पिन में, और ये इधर की पिन में डाल लेता हूँ और इसको टाइट कर लेता हूँ। जो बीच का जो बटन है बीच वाला, उसके अंदर मैं ऑलरेडी पंप की एक वायर लगा चुका हूँ। देखो इस तरीके से आपको फिट कर लेना है। उसके बाद देखो ये पंप की वायर लगाया हूँ और ये मोटर की वायर है, एक एक वायर इस पिन के अंदर आपको लगा लेना है। देखो इस तरीके से आपको इसके अंदर इसको ट्विस्ट करके थोड़ा सा और ये ऐसे इसको डाल लेना है आपको और ये अच्छे से आपको टाइट कर लेना है इसको। ये देखो ये पंप की वायर हो गई, ये मोटर की वायर हो गई और ये ये देखो ये यहाँ से फेस जाएगा मेन स्क्वाड से, ये दोनों में स्विच ऑन करेंगे तो उधर मोटर को चला जाएगा, इसमें कॉमन आ जाएगा न्यूट्रल। ये देखो ये तीनों वायर न्यूट्रल की आ जाएंगी, एक मोटर की वायर है, एक पंप की वायर है और एक मेन स्क्वाड की। अब इसको लगा लेता हूँ मैं और फिट करके आपको बता लेता हूँ, ओ सॉरी बता देता हूँ। इसको ऑन करके देखो इस तरीके से ये वायर आपको सही से सब लगा लेना है, अंदर ढकेल देना है थोड़ा सा, देखना वायर कहीं कटना नहीं चाहिए, बहुत ही सावधानी से करना है। और ये देखो मैं पिन प्लग में लगा लिया हूँ और ये स्टार्ट कर दिया हूँ, ये पंप स्टार्ट है और ये फैन भी देखो ये स्पीड से घूम रहा है। ये देखो ये वीडियो अच्छी लगी आपको तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कमेंट करना। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।